पाँच मैं ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स आपको दिखाने वाला हूँ, उसके लिए उसकी देख लेते हैं। तो सीधे प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ दोस्तों। सबसे पहले तो आपको नीचे क्रिएटर टीम का ऑप्शन मिलता है, वहाँ पे क्लिक करनी होगी। मैं ऑलरेडी पाँच टीमें बना कर रख चुका हूँ, जिसे मैं माई टीम पर जाके सभी टीमें आपको प्रीव्यू करके दिखाने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए माई टीम पर क्लिक कर लेते हैं, ज़्यादा देर नहीं लगाते। सबसे पहले कीपिंग की बात कर ले, टॉम लैथम को ही लूँगा, ईशान किशन को मैं यहाँ पर ड्रॉप करूँगा और फिन एलन को भी मैं यहाँ पर नहीं लूँगा। बैटिंग में अगर देखेंगे तो आपके पास इतने अच्छे अच्छे ऑप्शन है, वो बैटिंग ओपनर या फिर आपके पास ऑलराउंडर में या फिर आपके पास गेंदबाजी में इतने अच्छे अच्छे ऑप्शन है कि आप दो कीपर या तीन कीपर के बारे में सोचना थोड़ा मुश्किल है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर एक ही कीपर के साथ जा रहा हूँ और वो है टॉम लैथम। बैटिंग की बात करें तो पांच बल्लेबाज है मेरे पास, रोहित शर्मा, विराट कोहली है, सूर्य कुमार यादव है, डॉन कॉनवे है और ड्वेन कॉन कॉनवे और उसके बाद शुभमन गिल। यहाँ पे देख सकते हैं इन पांचों में से किसे ड्रॉप करें और किसे टीम में रखें, काफ़ी मुश्किल फैसला है क्योंकि सभी के सभी बेस्ट प्लेयर है। बात करें तो ऑलराउंडर में मैं हार्दिक पांड्या को छोड़ने पर मजबूर हुआ हूँ क्योंकि ब्रेसवेल ने जिस तरह से तूफानी पारी खेली है पिछले मैच में, इनको तो ड्रॉप करना मतलब नामुमकिन है। बात करें सेंटनर की तो उन्होंने भी काफ़ी शानदार उनको साथ दिया था और मेरे ख्याल से विकेट भी है उनके हाथ में, तो यही अगर रीज़न है तो सेंटनर को भी यहाँ पर निकालना थोड़ा मुश्किल है। तो इसीलिए हार्दिक पांड्या को मैंने इस टीम से ड्रॉप रखा है क्योंकि लास्ट मैच में भी अगर आप देखेंगे ना तो उनतीस रन है मेरे ख्याल से और उनको विकेट भी नहीं मिले और मार भी काफ़ी पड़े हैं। तो अगर बात करते हैं गेंदबाजी की तो यहाँ पर मैंने कुलदीप यादव को लिया, जैसे कि आपको बताया है मैंने स्टैट्स में, सूर्य फर्ग्यूसन और सिराज तीनों काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है, तो इसीलिए तीनों को लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। ऑफकोर्स इस टीम को आपको ग्रैंड लीग के लिए साथ साथ दो तीन बड़ी बड़ी लीगें लगाना है, काफ़ी फ़ायदेमंद रह सकता है। आपको एक आध टीम जिता सकती है, एक आध लीग ये टीम जिता सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग कर सकती है। बात करें स्मॉल लीग की तो यहाँ पर लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन पहले बड़ी बड़ी दो चार लीग लगाइएगा, उसके बाद आप स्मॉल लीग पर जा सकते हैं। अगर बात करें कैप्टन की तो शुभमन गिल ऑफकोर्स एक सौ सोलह और दो सौ आठ इस तरह से दो पारियाँ खेली उन्होंने लास्ट कुछ मैचेस में, पाँच मैचेस में, और उनहत्तर या इकहत्तर रन थे मेरे ख्याल से, तो तीन मैचेस अच्छे गए उनको लास्ट पाँच मैचेस में, तो इनको निकालना या फिर इनको कप्तान बनना काफ़ी फ़ायदेमंद रहने वाला है। निकालना नहीं, माफ़ कीजिएगा, कप्तान बनाना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। टॉम लैथम को कप्तान है दोस्तों, अगला मैच अगर नहीं जीतते हार जाते हैं तो सीरीज दो जीरो से हार जाएंगे, तो इसीलिए कप्तानी पारी खेलनी ज़रूरी है, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बनाऊंगा मैं। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज करते हैं, दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ। ऑफकोर्स दूसरी टीम में मैंने टॉम लैथम के साथ साथ फिन एलन को भी वापस ले, फिन एलन को भी ले लिया है, पिछली तो टीम में नहीं लिया था मैंने इनको। अब फिर से मैं ईशान किशन को यहाँ पे ड्रॉप ही रखने वाला हूँ, लेकिन बैटिंग की बात करें तो काफ़ी सारे चेंजेस रहने वाले, रोहित शर्मा है, विराट कोहली है और शुभमन गिल ही है मेरे पास। जी हाँ दोस्तों, इन तीनों को ही लूँगा। उसके अलावा ब्रेसवेल है, बेटर सेटनर है और हार्दिक पांड्या। तो हाँ, कुल मिलाकर हार्दिक पांड्या को मैंने यहाँ पर वापस ले लिया है, जो कि पिछले टीम में मैं नहीं ले पाया था। लेकिन हर टीम में इनको बाहर रखना थोड़ा मुश्किल है और थोड़ा रिस्की भी है, तो इसीलिए यहाँ पर मैं उनको इस टीम में ले लूँगा। गेंदबाजी पर चलते हैं तो यहाँ पर शार्दुल ठाकुर को मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा, क्योंकि दोस्तों ज़रूरत पड़ने पर जब भी विकेट की ज़रूरत होती है तो इनको बुलाया जाता है और ये एक आध विकेट निकाल के ही दे देते हैं। और साथ ही साथ गेंदबाजी तो अच्छी है, लेकिन साथ ही साथ बैटिंग आने पर अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, हालांकि पिछले कुछ मैचेस से कुछ किया तो नहीं है लेकिन फिर भी कर सकते हैं। अगर सिराज और शिपाई, इन दोनों को भी मैं इस टीम में लूँगा। शिपाई को भी अच्छे गेंदबाज है, एक आध टीम में ज़रूर ले सकते हैं। अच्छी बात टीम बन चुकी है, कैप्टन बनाएंगा मैं इस टीम का कोहली को, तो वह यहाँ पर हार्दिक पांड्या को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। ऑफकोर्स कोहली को काफ़ी ज़्यादा लोगों ने पसंद दी है एज ए कैप्टन, तो मैं भी ज़रूर दूंगा, क्योंकि ऑफकोर्स शतक पे शतक बना रहे, तो यहाँ पर उनको पसंदी न देना ये इसका कोई रीज़न नहीं है। बल अगर बात करें हॉल यहाँ पर वाइस कैप्टन की, तो हार्दिक पांड्या को इसीलिए बना रहा हूँ, हो सकता है अगली मैच में अच्छा परफॉर्मेंस कर दे, हो सकता है अगले मैच में कुछ रन अच्छे बना ले और कुछ विकेटें भी इनको मिल जाए एक दो, तो भी आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। तो डबल ऑप्शन रहता है, इसीलिए इनको मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के ये भी टीम अच्छी खासी है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा इस टीम को बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। और आप अगर चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें। जी हाँ दोस्तों, मैं कहूँगा इसे यूज़ ना करें, थोड़ा अलग टीम बना है और तो इसीलिए इस टीम को सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए या फिर उससे बड़ी लीगों के लिए यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप जीत भी सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो फिक्स हो सकती है। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं। विराट कोहली को कैप्टन और हार्दिक पांड्या को वाइस कैप्टन बनाए। तीसरी और टीम देख लेते हैं। तीसरी टीम में ऑफकोर्स मैं यहाँ पर ईशान किशन के साथ आखिरकार जा ही रहा हूँ। यहाँ पर मुझे उसकी वजह से एक बड़ा फैसला लेना पड़ा है, टॉम लैथम को मुझे ड्रॉप करना पड़ा है दोस्तों। आ, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे मेरे पास चार बल्लेबाज देख सकते हैं, सूर्य कुमार यादव है, डेवन कॉनवे है, जी फिलिप्स को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, इनको ले लूँगा, और शुभमन गिल। यहाँ पर चार बल्लेबाज है मेरे पास जो कि चारों के चारों बेस्ट है, और आप चारों के साथ जाएंगे तो भी काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। बात करें ऑलराउंडर में, फिर से मेरे पास ब्रेसवेल और डी मिचल को मैं इस टीम में लूँगा। डी मिचल को पिछली टीम में मैं नहीं ले पाया था, लेकिन इस टीम में ज़रूर ले लूँगा, क्योंकि ग्यारह प्लेयर ही हम ले सकते हैं दोस्तों, और बाईस में से, क्योंकि पिछली टीम खेलने वाले बाईस प्लेयरों में से ग्यारह को सिलेक्ट करना काफ़ी मुश्किल काम होता है, तो यही मैंने अभी करके दिखाया है। और तीसरी टीम है दोस्तों, बात करते हैं गेंदबाजी की, तो यहाँ पर मोहम्मद शमी है, शार्दुल ठाकुर है, मोहम्मद सिराज है और सिपाही को भी इस टीम में शामिल कर ले रहा हूँ। तो कुल मिला के हमारे पास चार बैट्समैन, चार गेंदबाज, दो ऑलराउंडर, एक कीपर, तो अच्छी खासी टीम लग रही है और आपको जिता भी सकती है। तो आपको इस टीम को भी ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी लीगों के लिए यूज़ करना चाहिए, स्मॉल लीग के लिए भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन थोड़ा हटके सोचेंगे तो यहाँ पर ज़रूर आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कर लेंगे। बात करते कैप्टन की, तो यहाँ पर ब्रेसवेल ने जो स्तर से लास्ट मैच में 140 रनों की पारी खेली है, तो उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद मिल रही है एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन। तो ऑफकोर्स मैं इनके साथ एक टीम में ज़रूर जाऊंगा एज ए कैप्टन, और सूर्य कुमार यादव को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, ताकि ये भी अगर अच्छा परफॉर्मेंस करे तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो।
दोनों ज़बरदस्त प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप दोनों के साथ जा सकते हैं एज कैप्टन और वाइस कैप्टन, इन दोनों को चूज़ कर सकते हैं। कुल मिला के अच्छी खासी टीम बनी है। तीसरी भी उसे भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और चौथी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ। चौथी टीम की अगर बात करें तो लैथम के साथ साथ ईशान किशन दोनों को साथ में अभी तक एक भी जगह पे नहीं ले पाया था, तो यहाँ पे मैं उनको दोनों को साथ में ज़रूर ट्राई करूँगा। जी हाँ दोस्तों, एक टीम में तो हमें ट्राई करना ही होगा, कम से कम बात करते हैं तो यहाँ पर मेरे पास बल्लेबाजी में भी मैंने चेंजेस किए हैं। रोहित शर्मा, विराट कोहली को ले रहा, कॉनवे को फिर से ले रहा हूँ, लेकिन निकोलसन को इस टीम में ले रहा हूँ, इनको अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, तो यहाँ पे इनको लेना ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि कॉर्न माफ़ कीजिएगा, निकल्स भी काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, वो डाउन की पोजीशन है, तो काफ़ी खतरनाक प्लेयर रहेंगे दोस्तों, तो इसीलिए यहाँ पर मैं उनको साथ ज़रूर जाऊँगा। बात करते हैं ऑलराउंडर में ब्रेसवेल और हार्दिक पांड्या को साथ में मैंने अभी तक नहीं लिया था, तो ये भी यहाँ पर कॉम्बिनेशन मैं ज़रूर ले लूँगा। तो काफ़ी अलग और हटके टीम बन रही है दोस्तों। अब बात करते हैं गेंदबाजी की, तो शमी के साथ साथ ठाकुर के साथ यहाँ पर फर्ग्यूसन भी ले रहा हूँ, तो इस तरह से शमी, ठाकुर, फर्ग्यूसन अच्छे खासे कॉम्बिनेशन रहने वाले, तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी खतरनाक और थोड़ी अलग है और हटके बनी है। काफ़ी अलग प्लेयर मैंने यहाँ पर सिलेक्ट किया है, थोड़ी रिस्की ज़रूर है लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। ऑफकोर्स इस टीम को आपको ग्रैंड लीग के लिए या फिर बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये वो टीम साबित हो सकती है जो आपको हंड्रेड परसेंट ग्रैंड लीग जिता के भी दे सकती है या फिर आपको अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा के देने ही वाली है। तो इसीलिए इस टीम को आपको ऑफकोर्स यूज़ करना ही करना है। स्मॉल लीग के लिए ना करें यूज़ तो भी बेटर है, लेकिन करते तो भी कोई प्रॉब्लम वहाँ पे मुझे नज़र नहीं आ रहा। गेंदबाजी माफ़ कीजिएगा, अगर बात करें कैप्टन की तो रोहित शर्मा का अच्छे फॉर्म में है और इनको कप्तान कहीं पे भी ना बना जाए तो ये थोड़ा मुश्किल फैसला हो सकता है, लेकिन मैं यहाँ पर उनको बना रहा हूँ और साथ उनके ड्वेन कॉनवे को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। एक अपन भारत के लिए मतलब हमारे देश के लिए ओपनर आता है रोहित शर्मा, एक और न्यूजीलैंड के लिए ओपनर आता है कॉनवे, तो दोनों को में काफ़ी अच्छी टक्कर हो सकती है एज अ सबसे ज़्यादा पॉइंट देने में के लिए। तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। काफ़ी बढ़िया टीम है, ऑफकोर्स आप इस टीम को भी ज़रूर बड़ी बड़ी लीगों के लिए यूज़ कीजिएगा, फिर बाद में स्मॉल लीग के लिए यूज़ करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों इस टीम को भी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और पांचवी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। पांचवी टीम की बात करें तो ईशान किशन को ही मैं इस टीम में वापस ले रहा हूँ। उसके बाद रोहित शर्मा है, विराट कोहली है, कॉनवे है, तीनों के तीनों वैसे लिए मैंने, लेकिन यहाँ पर मेरे पास चार ऑलराउंडर है। जी हाँ दोस्तों, ब्रेसवेल भी है, मिचेल भी है, सेंटनर भी है और हार्दिक पांड्या भी है। चार ऐसे ऑलराउंडर जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं, तो ज़रूर आप इन चारों के साथ जा सकते हैं, डबल पॉइंट दे सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, तो इसीलिए यहाँ पर काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। कुलदीप यादव, उसके बाद यहाँ पर ट्रिकल और यहाँ पर सिराज, तो इस तरह से तीन अलग और थोड़ा हटके कॉम्बिनेशन मैंने लेने की कोशिश की है, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है या फिर अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है।
चलिए दोस्तों, काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो मिचेल सेंटनर को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ और इस टीम का वाइस कैप्टन सिराज को बना रहा हूँ। दोस्तों मिचेल सेंटनर ओपनिंग के माफ़ कीजिएगा ऑलराउंडर है और डबल बैटिंग और बॉलिंग दोनों में पॉइंट दे सकते हैं, तो यहाँ पे इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ। और मोहम्मद सिराज जिस तरह के फॉर्म से गुजर रहे हैं दोस्तों, उस तरह के फॉर्म से अगर आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं बनाते तो पछतावा हो सकता है, तो इसीलिए यहाँ पर मैंने इस, इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। फिर भी अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, या फिर सिराज को कैप्टन और सेंटनर को वाइस कैप्टन बनाना चाहे तो वो भी कर सकते हैं, या फिर आप अगर और भी टीमें लगाते हैं तो आप कहीं ना कहीं सिराज को कैप्टन बनाते हैं तो भी काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बनी है। फिर से कहूँगा इस टीम को ग्रैंड लीग और बड़ी बड़ी लीगों के लिए ही यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए ना यूज़ करें तो बेटर है। थोड़ी अलग और हटके टीम बनी है, लेकिन दोस्तों फ़ायदा यही है कि आपको जिता सकती है ये टीम। ग्रैंड लीग भी जिता सकती है, बड़ी लीग एक अच्छी लीग भी जिता सकती है, या अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा के दे सकती है। तो।